अच्छा आपको क्या लगता है डॉक्टर को मालूम है कि हार्ट इटेक कल होगा आज होगा उसको तो यह भी नहीं मालूम 70 है 80 है या 90 है क्यों ऐसा बोला जा रहा है और विख और प्रॉट आसरे उसके मन में एसे डर रहता है उसको जाद ढराने कापर कभी कपेषन बोलता है सहरे बाध बताईए ब्लॉकες तो कल भी था ब्लॉकες तो आज बहु ए तक तो मैं सारा ही काम कर रहा था, यह पेन तो मेरे को बड़े दिनों से है, मैं अब तो पता चलाओं, तो आप एक काम करिए, मेरे को आप डिस्चार्ज कर जीजिए, मैं घर जा के फिर सोचूँगा, बोला नहीं, आप एक काम कीजेगा, आप करवड भी लेंगे ना तो हमको पूछ लीजेगा, पेशेंट बोलता है, नहीं सर मैं तो घर जाओंगा, बोला आप रुकिये, आपकी घर वाले से मैं पूछता हूँ, अचा घर वाले बहार कौन-कौन वेट कर रहे होंगे, सारा खांदान वेट कर रहा होगा, वहाँ पर जाके क्या बोलना है, कि पेशें मिला, आस तो मैं आपरेशन, वाई बोलती है, कोई चीज का भी कोई भी कंजूसी हमें नहीं करना है, इनको तो बंचाना, अचा बेटा मानेगा के नहीं, एक बेटा बड़ा समझदार होता है, बोलता है दॉक्तर को, एक बड़ा बता है, मैंने सुना है, कोलेस्टरोल के ब अचा तब तक और जितने परिवार वाले बोले, नहीं, नहीं, ऑपरेशन होना ही चाहिए, मेरे एक पेशेंट ते बोले, डॉक्तर साब, मेरे साथ पूरा ऐसे हुआ, मैं तो खाली एक बार टेस्ट करनाने गया था, और उसके बाद ऑपरेशन करके ही भेजे मेरे को बाब जाने नहीं दिया, फिर मैंने लास्ट बोला, मैंने बोला, देखो मैं करने तयार हूं, पर प्रॉबलम है, मेरे पर पैसे नहीं है, आप फ्री का कोई ट्रीटमेंट हो तो करवा डालो, तब इनोंने बोला, कोई प्रॉबलम नहीं, आप घर चले जाओ, पिर मैं जब घर ज आप कोई प्रब्लम नहीं है, दो महीने बाद ही ऑपरेशन होगा आपको समझा रहा है, अपरेशन कब रुख सकता है इस इस, मैं यह नहीं बोलूँगा, सारे जगे एक जाक्ली यह हो रहा है पर इसका इकोच छोटा मोटा रूप यह हॉंस्पिटल का सिस्टम है, पर एक बात मैं जानता हूँ, हॉंस्पिटल को यह चॉइस देना चाहिए पेशेंट को, देखो, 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 क्या चाहते हो आप अगर अपने आपको बदलोगे, तो अपरेशन रोख सकती है आप नहीं बदलना चाहते हो, तो मैं ऑपरेशन कर दूँ, उसके बाद जाके बदलने का कोसिस करो एक तो दवाईया है, बाइपास और एक अंजयोप्लास्टी, यह दवाईया मैं आपको एक पर समझाना चाहता हूँ, दवाईया क्या काम करती है और another 10 minutes I'll take, देखे यह टूब है, जिसमें कोई ब्लॉकेज नहीं है, और यह 80-90% ब्लॉक है, दिख रहाए आपको अब यह पेशन को चलने से दरद होता है, एक दवाई ऐसी है, जो दवाई देते यह दरद कम हो सकती है कौन सी दवाई है, sorbitrate, नाम सुना आपने, क्या करता होगा sorbitrate, देखे क्या करता है sorbitrate This is what is the action of sorbitrate, क्या हुआ, tube चौड़ी हो गई, blockage महीं के नहीं रह गई, tube चौड़ी हो गई tube थोड़ा फैल गया, फैलते क्या हो गया, blood supply बढ़ गई, patient बोलता है, मुझे अप कोई दिककत नहीं है पर यह दवाई का असर रहेगा 8 गंटे बाद, तो 8-8 गंटे में एक sorbitrate देनी पड़ेगी एक patient मेरे को बोला, मैं sorbitrate नहीं लेता हूँ, मैं monotrate लेता हूँ, मैं बोला, वो भी sorbitrate का भाई है तो यह जितने भी sorbitrate है, उनका नाम में आपको दिखा सकता हूँ, these are all kinds of sorbitrate and all यह सब दवाई हम लोग दे देते हैं, sorbitrate, ismo, isodil, monotrate, nitrofix, angicid, imdur, angicor, vasotrate, monotrate, monosorbitrate, nitrocontine, vasoprine, monosprine इस तरह की दवाईयां हम हार्ट के patients को दे देते हैं, anyway, दवाईयां बहुत सारे तरह के मिलती हैं, एक होता है हार्ट की oxygen की जरुवत को कम कर देता हैं, इसको बुलते हैं, beta blocker, calcium channel blocker, फिर ace inhibitor, ऐसे करके बहुत सारी गोलियां हम लोग हार्ट के patients को दे सकते हैं, I am not going to go into that detail कुछ blood पतला करने का दवाई भी देते हैं, आपने देखा है नाम, eco-spring, coal-spring, ASA, del-spring, dis-spring, clopicle, clopulate, clopiva, ceruvine, clavix, clotrel, plagery, stromex, deplat, इस तरह की गोलियां हम लोग देते हैं, blood को पतला करने के लिए, पर ये गोलियां देने से भी patient ठीक, नहीं होता है, तो इसके लिए मैं च side effect होती है, constipation, तो constipation की और गोली दूँगा, और acidity हो जाए तो, acidity की गोली दूँगा, नेंद ना है तो, नेन की गोली दूँगा, अच्छा बता है, ये बीमारी ठीक हो रहा है कि नहीं हो रहा है, I am not keen, मैं जानता हूँ दवाई आज जरूवत है, पर कल दवाई की जर गियोग्राफी, एक तार आपकी पूरे बॉड़ी को scratch करके heart तक लेके जाना है, ये तार यहां से जो घुसेगी, one meter wire is inserted into the body till it reaches the heart, it is a blind procedure, blind मतलब क्या, आप घुसाद हो, ये अंदर जाती जाएगी, और अगर अटक गई तो बापस खीच के फिर से ट्राइ करना होगा, मतल और अंजियोग्राफी के बगत ही डित हो गया, अंजियोग्राफी में पैर को काटना पड़ा ultimately, क्योंकि पैर की ट्यूप को damage कर दिया, तो अंजियोग्राफी मैं नहीं चाहता हूँ, और उसके बाद क्या होगा, inaccuracy about the report, और उसके बाद pressure from the cardiac doctors for the next operation, पेशेट को लगता मे अंजियोग्रे को emergency हो गया, बट emergency precipitate कराया, जा सकता है, anyway, यह angioplasty जो है, यह दो operation, दो चीज़ोग करते हैं, angioplasty एक bypass surgery, मैं angioplasty दो मिनिट आपको समझाना चाहता हूँ, what is this angioplasty, extent लगाते हैं, सुना अपनी नाम, एक ring लगा देते हैं हाट में, what is this, let me explain what is this, पिछले 20 इस साल में जो angioplasty है, यह बार बार फेल किया और बार इसको success बताया गया, पहले आई थी ballooning, balloon angioplasty, उसके बाद बहुत सारे तरह के angioplasty आई, ordinary stent आई, फिर gold stent आई, फिर rota blader आया, radioactive stent आई, laser angioplasty आई, आज कल चल रहा, drug coated stent, पर यह सारे के सारे फेल हुए है, क्यों fail हुए एक बार समझाना चाहता हूँ, देखे यह ballooning क्या चीज़ है, याद है आपको angiography के पकर तार अंदर घुसा आई थी, वो कहां तक गई थी, हाट तत, यहां तक तार आई थी, इस तार के ओपर यह balloon रोता है, इस तार को थोड़ा सा धका मारते है, कभी कभी cardiologist तार क अंदर रख़े बहरा जाते है, आके बोलते हैं देखो तार अंदर है, बोलो तब ही खोल दू, आप बोलते हैं चलो, खोल दो, कितने लगेंगे, दो लाख लगेंगे, दो लाख दे दिया, अब यह तार को एह लोग धका देते हैं थोड़ा और, तो तार की जो balloon है, यह बी तही ब्लॉकेज खाहा गई, साइड में दब जाएगा, उपर कंप्रेस्ट हो जाएगी, नीचे कंप्रेस्ट हो जाएगी, अच्छा ये बैलून को जब पानी निकाल लेंगे तो क्या होगा, बैलून को वहाँ पे दो चार सेकेंड से ज्यादा नहीं रख सकते हो जाएगी, ह ये तार यहाँ थी, इसी को थोड़ा आगे किया, बैलून डाल पानी निकाल लिया, और ब्लॉकेज बापस, अच्छा ब्लॉकेज बापस आजाएगी, नहीं आजाएगी इसके बार, क्या लगता आपको, इस इस एलास्टिक, इलास्टिक समझते हैं, ये लोहा या पत्थर इलास्टिक है, और जैसे बैलून निकाल लिया, ब्लॉकेज बापस आने लग गई, थोड़े साल बाद यही काडियोलोजिस्ट मान गए, बैलूनिंग काम की, नहीं है, पहले क्लेम किया था, बैलूनिंग एक बार करा होगे, जिंदगी बार चलेगे, फिर मान गए, काम की नहीं है, फिर क्या हो गया, फिर हो बोले, इसमें स्टेंट लगाना होगा, बैलून निकाल लेंगे, तो ब्लॉकेज बापस आईगी, तो यहाँ पर एक स्प्रिंग लगा देते हैं, यह स्प्रिंग क्या काम करेगा, ब्लॉकेज को आने से रोग देगा, आपको समझा रहा थी, इसका मतलब पहले वाला जो क्लेम था वो, गलत था, कि बैलूनिंग करा लो, ठीक रहा, इसके बाद यह जो स्टेंट लगी, स्टेंट का एक मेजर प्रॉब्लम है, कि इसके अंदर से ब्लट जाएगी, और फॉरें बड़ी के अंदर ब्लॉकेज बहुत जल्दी होती ह यह देखा गया, यह स्टेंट में छे मेना एक साल में सारे ब्लॉक आ जाती वापस, और यह जब बापस आने लगी, तब इन्होंने थोड़े दिन तक तो बोला, नहीं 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 आती है, थोड़े दिन बाद इन्होंने बोला, कि नहीं यह स्टेंट सो खराब होगी, क्य कोटिंग चढ़ा के लगा दिया पर इसके बाद भी एक फॉरें बोडी ही रही इसमें वही का वही रेजल्ट आया है अभी लेटेस्ट है कि 66% इसके बाद है बाइपस सर्जरी एक बहुत बड़ी सर्जरी होती है देखे बाइपस सर्जरी मैं इसलिए नहीं चाहता हूं बहुत बड़ा सर्जरी है एक पूरे चेस्ट को काटो और इसको काट के इसको चाकू से नहीं कटेगा इसमें आड़ी से कटेगी आड़ी समझते है आपने मार्बल फिटिंग के बख़ देखा है गोल चक्का लेके घुमते है ऐसा एक लगा के गुर्र ये पुरा खुलेगी इसको अंदर से जैक करके इसे खुलेगा अंदर में हार्ट को रोक के उसमें ऑपरेशन होगी और हार्ट को रोकेंगे तो एक मशीन से पूरे बॉड़ी को ब्लड जाएगा इसको बोलते है हाट लंग मशीन उसमें कुछ ब्लड डालके उससे चलाना होगा और दूरिंग दिस ताम दॉपरेशन हैस तो टेक प्लेस बट इस ऑपरेशन इस वेरी कंप्लिकेटेड लाक अच्छा हो तब ठीक है नहीं तो कुछ ना कुछ लगी थी आपको याद है देखिए एक वाई का जवाब सोच के देखिए ओरिजिनल ट्यूब में कितने साल में ब्लॉकेज होई थी 20 से 40 साल तो किती स्पीड रही 2 से 4 परसेंट 6 पर और एंजियो प्लास्टी के बाद अगर 2 साल में बापस री ब्लॉकेज होती है तो कितने साल हो गई 40 परसेंट पर और बाइपास के बाद अगर 5 साल में री ब्लॉकेज आती है तो 20% पर जो ट्यूब ओरीजिनली 2% की ब्लॉकेज कर रही थी वो अब ऑपरेशन के बाद उसकी स्पीड क्यों बढ़ गया क्योंकि अब ओरीजिनल नहीं रहा हमारी बॉड़ी को जब तक ओरीजिनल रखो तब तक अच्छी बात है हमारे प्राइन मिनिस्टर ने भी दो दो बाइपस कराई है अंजिव प्लास्टी पांच स्टेंट लगाई है पर मैं जानता हूं उसके बाद भी तो फिर से कराना पड़ा एक बार कर लिया दुसरे बार कराई कब तक करा सकता आदमी और मैं जानता हूं बाडी में एक बार कम्प्लीकेशन कराना उनके लिए तो चलो बहुत बड़ा टीम लगेगा हर आदमी के लिए त्नी बड़ी टीम नहीं भी लग सकती है और इतना बड़ा उपरेशन नहीं भी कर सकते ठीक से पर मैं जानता हूं अगर उपरेशन भी नहीं हमारी काम बन जाए अगर हम लाइश्टाइल को ही चेंज करके कर सकते हैं तो हम उपरेशन क्यों करवाएं और इस इस वाट इस थी चीज समझाता हूं कि ब्लॉके जगर रिवर्स करना है तो इसके लिए थोड़ा आपको एक्यूरेसी करना होगा What is this accuracy you understand? This is the accuracy इस पिक्टर को आपने देखा है इसमेशा एक्यूरेसी लिखा है कितना एक्यूरेसी है इसका मतलब मैं अपको सम्झाता हूं यहक्ट्र इं है यह ड्रम में तो क्या देखता हूं, उनको कुछ मालूम भी नहीं है, वो क्या बोलते हैं, मेरा कोलेस्टरोल कंट्रोल है, ट्राइगलिसाइड ज्यादा है, शुगर कंट्रोल है, बोला ऐसे नहीं चलेगा, सारे होल बंच चाहिए मुझे, बोलते हैं, थोड़ा-थोड़ा करूं तो कैसा चलेगा, मैं थोड़ा-थोड़ा से निकाब नहीं चलेगा, बोलते हैं, मेरा BP कम किया हूं और पूरा कम नहीं कर रहा हूं, 120 नहीं लड़ा हूं, 140 ही रखा हूं, मैं बोला नहीं चलेगा, मुझे सारे फैक्टर्स एक साथ कंट्रोल चाहिए, हाँ, इसके लिए शुगर, BP cholesterol triglycide आप से कम नहीं हो रहा हूं, मैं दवाई देके कम कर देता हूं, पर smoking आपको पुरही बंद करना होगा, खाने में तेल आपको बंद करना होगा, exercise आपको करना पड़ेगा, over weight कम करना होगा, खाना पीन में फाइबर जादा डालना होगा, अच्छे ये सब संभब है क् क्यों नहीं कर सकते हैं, क्यों नहीं सिग्रेट बंद कर सकते हैं, क्यों नहीं मीड बंद कर सकते हैं, क्यों नहीं तेल घी, छोड़के आप अलग तरीके से खाना बना सकते हैं, तो all these if you do, there is no problem, nevertheless, मैं जानता हूं, एक और छोटा सक चीज आपको बताना चाहता हूं, अभी एक और नहीं जो technology आगई है, आदमी को मैं सोलता था, बिना काटे कुछ हो सके, यह हमारी cooking की class है, this is a cooking class, मैं हाट के patients को training देता हूं, this is my dietitian, teaching, cooking, zero oil cooking to the patient's wives, मैं हाट के patients को yoga सिखाता हूं, मैं बोलता हूं, कैसे भी करो, yoga करो आप, yoga करने की बहुत जरूरी है, उसके साथ क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, कितनी समान उठानी चाहिए, गाड़ी चलानी चाहिए, स्कूटर चलाना चाहिए, ऑफिस जाओ तो क्या precaution लो, दादर चड़ो तो क्या precaution लो, आगे कौन सी yoga करो, कब तक करो, कौन सी medicines लो, कब तक लो, and for this, हाँ, मैं एक magazine भी नाम एड्रेस भी भर के देंगे, तो आपको ये magazine आगे आपको मिलता रहेगा हर महीने, हिंदी में, इंग्लिश में, दोनों में magazine है, और इसके साथ एक छोटा सा और question यह रखा है, कि यहाँ पर अगर हम लोग ऐसा कोई camp करवाएं, so how many people will be interested to join such a camp, एक दिन का या दो दिन क कुछ दीजे ना, copy, तो मैंने एक ऐसी किताब बनाई है, जिसका नाम है, Pocket Guide, एक 30 रुपीज के किताब है, कोई दो घंटा बैट के पढ़ ले, तो जितनी बाते मैंने बताई है, सब इसमें लिख के रखा है, so this book I have brought over here, मेरे खाल से, बाकी books तो मैं नहीं ला सकता हूं, क्य यह बहुत जरूरी है, मैं जानता हूं, मैं यह magazine पिछले 10 साल से run करता हूं, and it is gone all over the world, मैं एक नहीं टेक्निक आपको इसी बकर बताना चाहता हूं, there is a new machine which has come, which can open the collaterals, देखे, collaterals का क्या मतलब है, यह blockage है, बाई-पास surgery में क्या करते हैं, नहीं ट्यूब लगा देते ह इसमें क्या करते हैं, जो heart की यह branch है और यह branch है, इनको जोड़ देते हैं, and there are so many small tubes, जो इसको जोड़ जाए, तो blood यहां से यहां से आने लगे, यह जो छोटे-छोटे tube है, यह मैंने बोला था, sportsman चालू करके रखते हैं, और sportsman चालू कर दिया तो क्या हो गया, उसके पास दो supply हो गई, एक तो यह original है, और यह side वाली भी है, इसको बोलते हैं, इसको बोलते हैं, बैंक में अपने loan लेते वे देखा हैं, कभी collaterals बोलते हैं, को लैटरल मतलब क्या, कि यह फेल हो जाए, तो दूसरा कोई होना चाहिए, तो यह collaterals भगवान ले हमें देके रखा है, और यह जिनल तो धा ही था, एक ओलाटरल भी देके रखा है, कभी यह फेल हो जाए, तो यह चालू करना, अच्छा यह अगर चालू हो जाए, बीना operation के, तो इससे अच्छा कुछ नहीं हो सकता, और यह अच्छा कुछ नहीं हो सकता, यह अगर नियू मशीन, तो इससे अच कर सकते हैं, या तो एक मशीन से चालू कर सकते हैं, यह मशीन क्या करती है, सोचिए, यह जैकेट्स लगा दी है, हमने कफ में, थाई में, बटक्स में, और सारे को एक साथ स्क्वीज कर दूँ, तो क्या होगा, इसकी बलड कहाँ जाएगी, बॉडी में ही रहेगी, पर यह प्रेशर एक-गंटे तक इसको हार्ट किसंगि सिंग्र guitlas करके दिया जाता है सिंग्रीट मतलब हार्ट यब पंप करे तो मशीन पंप नहीं करता है यक खाट पंप करके रिलाइक्सा करने लगे जब पूरिए बलड बापस आती है वो squeeze करके सारे blood को एक साथ बेजा जाता है and this goes on, ECG feed होती है computer को and this machine we have seen now, without bypass surgery आदमी बोलता है, मुझे immediate result चाहिए तो without bypass this can work very well तो इसको हम लोग बोलते है natural bypass, natural bypass समझ नहीं भगवान ने already natural bypass हमें देखे रखी है, sportsman चालू करके रखा है, तो आप heart के patient आप चालू करो, आपके पस pole lateral आ गई तो original नहीं भी होगा, तो भी काम चल जाएगी और एक, मैं जैसे ही हाँ, एक और treatment आई है जिसको लोग बोलते है, bio chemical cleaning ये अभी बहुत अच्छी result आ सकती है कुछ chemical अंदर डाल के blood में, उसको अंदर से गला लिया जाए जैसे kitchen में आपने सुना, नाली जाम हो जाए तो क्या करते हैं लोग, कुछ chemical डालते हैं अंदर से, तो ये chemical की भी treatment आजकल चल रही है बट अभी भी इसका results हर आदमी में same नहीं आता है, बट results are still there, बहुत सरे ऐसे patient हैं जो 30-40% तक blockage इससे कम हो सकती है, never delays, मैं समझता हूँ, मैंने बहुत सारा lecture आपको दे दिया है, कोई ने मेरे को बोला था एक बार कि डॉक्टर साब, कभी भी किसी को आदे घंटे से ज़्यादा lecture मत दिया किजे, मैंने बोला क्यों, बोला आपने स्कूल, उसके बाद दिमाग काम नहीं करता है मैंने बोला क्यों आपने स्कूल कॉलेज में देखा है, कभी भी periods 40 मिनिट से ज़्यादा नहीं रखते हैं, उसमें पांच मिनिट आने जाने का वेस्टेज गिन लो, आदे घंटे स्री माफवतलाल जी को, जिन्हों ने आपके लिए ये लेक्चर कराया है और अगर अगर अपको लेक्चर अच्छा लगा है तो उनके लिए फिर से एक बार I just wanted to formally thank Dr. Chajir for a wonderful, not only a wonderful talk but highly personal and you know very interactive and particularly the stamina and energy that is shown at the end of the day just came back from Hyderabad today so I think we should give him a much more warm welcome